तो lazypay वालों ने सभी को निराश कर दिया है। lazypay जो है कार्ड को परमानेंटली ब्लॉक कर दिया है। तो इस वीडियो में हम इसी के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। और कार्ड बंद हुआ, अकाउंट बंद हुआ, किस तरह से लिमिट यूज कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, सारा कुछ इस वीडियो में हम बात करेंगे और आपको जानकारी देंगे। वीडियो को अंत तक और ध्यान से देखिएगा। एक बार फिर से I N D Hindi tech channel में स्वागत करता हूं। तो सबसे पहले मैं बता देना चाहूँगा कि lazypay जो है अपने कार्ड को परमानेंटली ब्लॉक कर दी है। जब आप अकाउंट वाले में जाकर वहां पर देखोगे कार्ड वाला में, तो वहां पर लिखेगा कि भाई आपका जो कार्ड है वो परमानेंटली ब्लॉक कर दिया गया है। अब गेट ए न्यू कार्ड पर क्लिक करोगे तो आपको ऑप्शन आएगा कि भाई ऑर्डर करो। फिर आप जब वहां पर क्लिक करोगे तो होगा ही नहीं, यानी कि नया कार्ड भी ऑर्डर नहीं हो रहा और जो आपका एग्जिस्टिंग कार्ड था उसे परमानेंटली ब्लॉक कर दिया गया है। तो एक छोटा सा जानकारी देना चाहेंगे इसमें कि आखिर कार्ड को क्यों ब्लॉक किया गया। आप सभी को मालूम ही होगा, जो वॉलेट में पहले जो है रीलोड करने का ऑप्शन देना था, मतलब हम लोग पैसे ऐड करेंगे फिर उसी पैसे को ट्रांजेक्शन करेंगे, यूज़ में लाएंगे। लेकिन यहाँ पर क्या होने लगा कि पे लेटर लोड करके दिया जाने लगा, जिस पर आरबीआई ने एक गाइडलाइन निकाला कि भाई हम ये चीज़ें इजाज़त नहीं दिए थे और ये किया जा रहा है। तो उसके बाद आरबीआई ने कहा कि इसे इमीडिएटली इस चीज़ को रोको, नहीं तो भाई भुगतना पड़ेगा। तो फाइनली अब देखो होता क्या है कि जो बड़ा बड़ा कंपनी होती है, जैसे हज़ार कस्टमर किसी के पास है और तुरंत से वो धंधा बंद कर देगा तो कस्टमर गड़बड़ा नहीं जाएगा। इसलिए वहां पर क्या करता है कि थोड़ा सा समय लिया और समय लेकर पहले वो जो है कुछ और चीज़ें निकाली। जैसे बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन पे लेटर वाला है जो लोन भी दे रही है, तो lazypay भी लोन दे रही है, आपको मालूम होना चाहिए। इस पर भी मैं एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा कि कैसे ले सकती हैं, लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए और क्या प्रोसेस है। तो वहां पर देखा गया कि अब जाकर lazypay जो है कार्ड को परमानेंटली ब्लॉक की है। हालांकि lazypay का ये कहना है ना कि कार्ड को परमानेंटली ब्लॉक किए हैं तो ये फेज बाय फेज किया जा रहा, जैसे कुछ ग्राहक का आज होगा, कुछ ग्राहक का कल होगा, ऐसे करके फेज बाय फेज ब्लॉक किया जा रहा। लेकिन lazypay का जो अकाउंट है ना वो आप इस्तेमाल कर सकती हैं। कहा गया है कि lazypay का जो अकाउंट है उसे ब्लॉक नहीं किया गया है, तो अभी भी आप देखोगे lazypay का जो लिमिट मिला हुआ था वो आपको शो होगा। हालांकि आप कैसे यूज करेंगे, नहीं यूज करेंगे, आप अपने स्तर से सोच लीजिए। स्नैपे वगैरह से हो रहा था लेकिन अभी नहीं हो रहा, ठीक है। तो आप देख लीजिए कि ट्रांजैक्शन हो रहा या फिर नहीं हो रहा। अगर हो रहा तो रेजर पे वगैरह का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जहां पर lazypay का जो लिमिट है उसे आप ट्रांसफ़र में ला सकते हैं। लेकिन अभी जो है बहुत सारे अकाउंट पर नहीं हो रहा, इस बात का भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब जो लोग सोचते होंगे कि कार्ड तो ब्लॉक हो गया लेकिन भाई हम यूज किए हुए थे, अब तो देंगे ही नहीं क्योंकि भाई वो तो पहले ही खिसक लिए, लेकिन ऐसा नहीं है। आप जो यूज किए हैं, जिसका रीपेमेंट बकाया है, जिसका ड्यू है वो आप जरूर चुका दीजिएगा, नहीं चुकाओगे तो भाई आपका क्रेडिट स्कोर को ना तबाह कर देगा, आपका क्रेडिट स्कोर पूरा के पूरा धज्जियां उड़ जाएगा, गिर जाएगा, जिससे आने वाले दिनों में अगर क्रेडिट कार्ड लेने जाओगे तो नहीं दिया जाएगा और लोन लेने जाओगे तो नहीं दिया जाएगा, क्योंकि वहां पर आपका सिविल पर इंपैक्ट पड़ता है और सिविल खराब कर दिया जाता है। तो क्रेडिट आपका खराब हो गया तो आगे जल्दी कोई भरोसा नहीं करेगा और आपको ना देगा। तो दो चार पाँच सौ के लिए ऐसा नहीं करना है, आप रीपेमेंट कर दीजिएगा अगर हो रहा है तो, नहीं हो रहा है तो वेट करिएगा, जब होने लगे तो उनका रीपेमेंट जरूर कर दीजिएगा। लेकिन जहां तक कि मैंने देखा है कि रीपेमेंट हो रहा है तो रीपेमेंट आप जरूर कर दीजिएगा। हाँ, एक और चीज़ है, अभी भी सस्पिशन बना हुआ है, अभी भी लोग कह रहे हैं कि lazypay कुछ नया लेकर आएगा, कुछ नया कार्ड लेकर आएगा। अब देखते हैं lazypay क्या कुछ नया लेकर आता है। जिस तरह से वन कार्ड जो है आ, किसी बैंक के साथ पार्टनरशिप करके क्रेडिट कार्ड सेल करने में लगी है कि हाँ पार्टनरशिप करके क्रेडिट कार्ड निकाल रखी है, तो उस तरह से अगर lazypay किसी के साथ पार्टनरशिप करके हम लोगों को क्रेडिट कार्ड वाली सुविधा देता है, चाहे फिक्स्ड डिपॉजिट पर हो या फिर इनकम प्रूफ के तौर पर हो या फिर यहाँ पर आ, सिविल के तौर पर हो, जिस तरह से यहाँ पर क्रेडिट कार्ड की सुविधा अगर दी जाती है तो हम लोग इस सुविधा का आनंद जरूर उठाएंगे। और जैसे ही यहाँ पर यह कुछ सुविधा आता है सबसे पहले आपको सूचित करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक करिए। अगर क्रेडिट कार्ड जैसी सुविधा आता है lazypay पर तो जिनका अकाउंट पहले से है मुझे लगता है उनको प्रायोरिटी दिया जाएगा, ठीक है। फिर देखना शेष है कि क्या कुछ आगे होता है। अपडेट के लिए तैयार रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें और कमेंट में अगर लिख देते कि आपका हुआ है या फिर नहीं ब्लॉक तो अच्छा होता। वैसे तो ना वाले बहुत कम होंगे, लेकिन फिर भी कमेंट करिए, देखते हैं, ठीक है। मिलते हैं नए वीडियो में। टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना चाहती हैं तो ज्वाइन हो सकती हैं। धन्यवाद।